Hello everyone, welcome back to the channel. तो फ्रेंड्स, हमारी आज की वीडियो में हमें Square root निकालना सीखना है Long Division Method से, और हमारे पास नंबर है 529। तो हमें इसका क्या करना है, Square root निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर ली है और एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर ली है, ठीक है। अब यहाँ पर इस नंबर को यानी कि 529 को हम यहाँ पर लिख लेंगे, 529 को, ठीक। अब हमें क्या करना है कि हमें इधर से, यहाँ से इधर की तरफ चलना है, ठीक। और हमें जो नंबर दिया हुआ है उसको हमें क्या करना है, पेयर बनाना है, ठीक। तो यहाँ पर हम 9 से 2 की तरफ चलेंगे और हमारा क्या हो गया, एक पेयर हमने बना लिया, और यहाँ पर ये हमारा क्या हो गया, सिंगल रह गया, ठीक। इधर से चलेंगे, यहाँ राइट से लेफ्ट की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर एक पेयर ये बन गया और एक ये नंबर हमारा अकेला रह गया 5, ठीक। अब हम क्या करेंगे कि इसमें हमें जो है वो हमें डिवाइड करना है, ठीक। अब हमें किस नंबर से डिवाइड करना है, जिस भी नंबर से हम जो भी नंबर यहाँ लिखेंगे, सपोज हमने यहाँ 1 लिखा तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 1 लिखेंगे, और हम यहाँ पर 1 से 1 में जब मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, 1 आता है, और यहाँ पे भी क्या हम करेंगे, 1 लिखेंगे। तो यहाँ पर हमें वही नंबर यहाँ यूज़ करना है, वही नंबर हमें यहाँ यूज़ करना है। सपोज़ हम यहाँ पे 2 लिखते हैं तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, 2 लिखेंगे, फिर 2 2 ज़ा क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 4 लिखेंगे, ठीक। तो अब हमें क्या करना है, देखो यहाँ पर हम किससे डिवाइड करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे, और यहाँ पर भी क्या लिखेंगे, 2 लिखेंगे, ठीक। 2 2 ज़ा क्या होता है, 4 होता है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, 4 लिखेंगे और इसको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। 5 में से 4 गए, 1 आ गया, 5 में से 4 माइनस हो गया तो क्या आया, 1 आ गया। अब इन स्टेप्स को बहुत ध्यान से देखना है। यहाँ पर जो नंबर आया था, ठीक, यहाँ पे 2 था, यहाँ पे भी 2 था, तो इस 2 को हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे और इसको हम इसमें ऐड कर देंगे। 2 प्लस 2 कितना हो गया, 4 हो गया, और यहाँ पर हम 4 लिखेंगे, ठीक। अब देखो, जब हम सिंपल डिवीजन करते हैं तो क्या करते हैं कि इस तरह से जब हमने माइनस कर लिया और यहाँ पे जो भी नंबर आया उसके बाद हम क्या करते थे कि यहाँ से एक सिंगल नंबर, जैसे ये 2 है, इस 2 को हम यहाँ उतारते थे। लेकिन जब हम Square root निकालते हैं Long Division से तो हम क्या करेंगे कि जो ये नंबर है, जो जिसका हमने पेयर बनाया है, उस पूरे पेयर को हमें क्या करना है, नीचे यहाँ पर लिख लेना है। 29 पूरा पूरा यहाँ पे नीचे हम लिखेंगे, ठीक। तो हमने 29 को नीचे लिख लिया, हमें सिर्फ 2 को नहीं लिखना है, हमें पूरा पूरा 29 को यहाँ पे लिख लेना है। अब अब देखो, अब यहाँ पर अब हमें इस वाले टू से कोई मतलब नहीं है, ठीक। अब हमें क्या करना है, जो नंबर से हम यहाँ पर डिवाइड करेंगे उस नंबर को हम यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे। सपोज़ हमने यहाँ पे वन लिखा और यहाँ पे भी हमने क्या किया, वन लिखा, तो वन को फोर्टी, यहाँ पे हो गया फोर्टी वन, तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, फोर्टी वन लिखेंगे, ठीक। देखो जैसे हमने फोर वन है तो उसको वन से जब मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा फोर्टी वन। तो जब हम फोर्टी वन को यहाँ पे फोर्टी वन लिखेंगे तो क्या हो जाएगा कि बहुत लेस हो जाएगा, है ना, पूरा पूरा कट नहीं रहा है, तो हमें और अच्छे से ट्राई करना है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ टू लिखेंगे और यहाँ पे भी क्या करेंगे, टू लिखेंगे। तो यहाँ पर हमारा क्या हो गया, फोर्टी टू, ये हो गया फोर्टी टू, और इसको फिर से हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू टू ज़ा फोर हो गया और फोर टू ज़ा एट, एट्टी फोर हो गया। तो अभी भी हमारे पास क्या है, ये नंबर जो है एट्टी फोर वो वन ट्वेंटी नाइन के हिसाब से बहुत ही कम है, छोटा नंबर है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, थ्री लिखेंगे और यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, थ्री लिखेंगे, ठीक। तो अगर हम यहाँ पे देखो थ्री लिखते हैं और यहाँ पर भी क्या करते हैं, थ्री लिखते हैं। अब हम इस थ्री से इस फोर्टी थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, ये देखो, है ना। तो अब थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो गया। ये हमारे पास क्या नंबर आ गया, one hundred and twenty nine, exact वही नंबर आ गया जो यहाँ पे था, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन लिखेंगे और अब हम इसको क्या करेंगे, माइनस कर लेंगे, तो ये यहाँ पे क्या आ जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, ज़ीरो ज़ीरो आ गया। तो यानी कि square root five hundred and twenty nine का Square root कितना आ गया, ट्वेंटी थ्री आ गया, ठीक। तो यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। आंसर क्या हो गया, square root of five two nine is equal to twenty three, और यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये नहीं समझ में आया हो सम, तो प्लीज़ वीडियो को एक बार दो बार चला करके फिर से देखिएगा बिना स्किप किए हुए, तो आपको ये पूरी प्रोसेस अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। और इसके पहले भी मैंने जो है Square root की कई वीडियोस बनाई हैं, तो उसमें भी आप जा कर के देखिएगा तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी। तो फ्रेंड्स होप करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you so much.